दोस्तों नमस्कार, मैं हूं अशोक अग्रवाल और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Aryan's fun club. मेरे इस चैनल में आप सभी शिक्षक साथियों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। इससे पहले मैंने आपको COURSE508 के कुछ लघुत्तरीय प्रश्न जो पाँच नंबर के पूछे जाते हैं प्रोवाइड कराए थे। आज मैं फिर से एक लेकर के आया हूँ एक लघुत्तरीय प्रश्न जो कि परीक्षा में पाँच नंबर का पूछा जाएगा। तो क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि NIOS से रिलेटेड कोई भी जानकारी आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए बिना देर किए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है, नृत्य क्या है, स्पष्ट कीजिए। उत्तर लिखेंगे, नृत्य शरीर, मस्तिष्क और आत्मा की अभिव्यक्ति है। माने जब शरीर, मस्तिष्क और आत्मा तीनों मिल जाते हैं और इनकी एक अभिव्यक्ति को हम नृत्य कहते हैं। संगीत के साथ चेहरे की अभिव्यक्ति से शारीरिक अंगों के समन्वय का नाम नृत्य होता है या हो सकता है। भारत विविध संस्कृति का एक देश है, यहाँ पर अलग-अलग संस्कृतियाँ हैं और प्रत्येक क्षेत्र के अलग-अलग नृत्य हैं जो कि वंशागत हैं। नृत्य के महत्वपूर्ण पहलू हैं कायिक संचालन, चेहरे की अभिव्यक्ति, संगीत, संगीतात्मक वाद्य यंत्र, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, साहित्य, स्थान प्रबंधन, समूह और एकल समन्वय, कॉमा बनावट, परिधान आदि। ये सभी नृत्य के पहलू हैं। नृत्य के परिधान और आभूषण किसी क्षेत्र के पर्यावरणीय स्थिति को प्रेरित होते हैं। यानी जो भी हम डांस फॉर्म में जो भी परिधान, ड्रेस जो इस्तेमाल करते हैं या जो आभूषण गहने पहने जाते हैं वो एक क्षेत्र विशेष के अनुसार होते हैं। क्षेत्रीय नृत्य रूप समूहों में धार्मिक अवसरों, शादियों, सांस्कृतिक घटना, गणतंत्र दिवस परेड तथा क्षेत्र विशेष के स्थानीय त्यौहार, पर्यटन स्थलों आदि पर निष्पादित किए जाते हैं। यानी ये जो डांस फॉर्म है अलग-अलग अवसरों पर, शादियों में, गणतंत्र दिवस की परेड में या किसी पार्टी में या किसी त्यौहार पर या पर्यटन स्थलों पर ये परफॉर्म किए जाते हैं। ये नृत्य एकल, युगल और समूह में निष्पादित होते हैं। सिंगल, कपल या ग्रुप डांस जिनको बोलते हैं, इनके रूप में इनको परफॉर्म किया जाता है। इन नृत्यों में विभिन्न आयु समूह के लोग अपने विशिष्ट क्षेत्रों के नृत्यों का स्वतः निष्पादन करते हैं। यानी अलग-अलग क्षेत्रों के लोग अपने क्षेत्र के हिसाब से डांस फॉर्म परफॉर्म करते हैं। उदाहरण के लिए गुजरात में डांडिया या पंजाब में भांगड़ा में हम हजारों लोगों को एक साथ क्षेत्रीय संगीत की धुन पर नाचते देखते हैं। गुजरात में जब डांडिया होता है नवरात्रि में या पंजाब में भांगड़ा होता है लोहड़ी पे, तो हम वहाँ पर हम देखते हैं कि कई लोग ग्रुप्स में डांस परफॉर्म करते हैं। अब ये डांस फॉर्म को हम नीचे हेडिंग के रूप में भी लिख सकते हैं। एकल, एकल नृत्य एक व्यक्ति द्वारा निष्पादित किया जाता है, यानी इसमें केवल एक व्यक्ति की आवश्यकता होती है, वो अकेला ही इस डांस फॉर्म को परफॉर्म कर सकता है। दूसरा है युगल।
यह दो निष्पादकों द्वारा निष्पादित किया जाता है, यानी ये कपल्स के लिए होता है। सामान्यतः यह दोनों लिंगों के लिए उनकी व्यक्तिगत लक्षणों और पहचान के लिए उसी समय किया जाता है, यानी मेल्स और फीमेल्स इसके लिए आवश्यक होते हैं। तीसरा और अंतिम है समूह, ग्रुप डांस। हम उत्सवों के अवसर पर लोगों के बड़े समूह को एक साथ नृत्य करते देखते हैं, यानी ये डांस फॉर्म हमें तभी दिखाई देगा जब कोई त्यौहार हो या शादी हो, तब हमें ये इस प्रकार का डांस फॉर्म दिखाई देता है। तो ये था दोस्तों आज का प्रश्न जिसमें हमने समझाया नृत्य क्या है। अगर क्वेश्चन समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक कर दें, नहीं समझ में आया तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो <clears throat> आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं एक नए क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।